आज हम बनाने वाले हैं होममेड बटर। तो चलिए उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है, ये घी है, घी लिया है। आप कौन सा भी घी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे लिया है काऊ घी। आप कौन सा भी घी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। काऊ घी है इसीलिए पहले से ही थोड़ा सा पीला है। तो हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी Haldi powder, क्योंकि ये पहले से ही पीला है। उसके बाद डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा नमक, एक दो पिंच डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। अगर आपको बटर में नमक नहीं पसंद है तो आप नहीं डालेंगे तो भी चलेगा, ऑप्शनल है वो। उसके बाद हम इसमें बहुत ज़्यादा इसको फेंटना है हमें, क्योंकि जो घी होता है, सॉरी धूप होता है, मतलब घी होता है, वो बहुत ठीक होता है, उसे हमें अच्छी कंसिस्टेंसी में लाना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको बहुत ज़्यादा फेंट कर लिया है और कितना अच्छा ये घी बन के तैयार हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक Ice cube, और Ice cube डालने के बाद ये जादू देखो आपकी, ये जो आइस है वो बिल्कुल चिपक नहीं रहा है इस घी को। देखिए ना जादू देखिए ना। और इस आइस के साथ हमें इसको बहुत ज़्यादा मिक्स करते हुए फेंटना भी है। तो चलिए जल्दी से फेंट लेते हैं। आप यहाँ पे सफ़ेद वाला घी भी इस्तेमाल कर सकते हो, तो आपका बटर भी सफ़ेद ही होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमारा आइस है और हम आइस के साथ इसको बहुत ज़्यादा ही फेंट लेंगे धीरे धीरे। आप यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन कर सकते हो कि जैसे जैसे आप मिलाते जा रहे हो वैसे वैसे घी जो है हमारा गाढ़ा होता जा रहा है। तो यही है बटर की प्रोसेस, इसीलिए हमने इसमें डाला था आइस। तो ये आइस पिघल जाने तक हमें बिल्कुल इसे मिक्सा मिक्सी मिक्स करते रहना है। तो देखिए दही दही को हमें बिल्कुल गाढ़ा करना है। और जो अमूल का बटर आता है वो सफ़ेद होता है, उन्होंने सफ़ेद घी इस्तेमाल करा होता है। तो हम घी से बटर बना रहे हैं, तो इसलिए हमें घी इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर resipe पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब share बिल्कुल करना, सब्सक्राइब भी करना मेरे चैनल को। अभी भी resipe ख़त्म नहीं हुई है, हम इसको बहुत ज़्यादा फेंटेंगे। आप देख सकते हो कि पहले जो बटर का कलर था वो कैसा था और ये जब मिक्स करते समय ये कैसा है, और बटर बन जाने के बाद इसका कलर जो है वो कैसा होगा। ये ऑब्जर्वेशन आप करो तो आपको सारा समझ आएगा।
ये देखिए, ये जादू कैसे लगी है आपको। यहाँ पे ये जो आइस है, उसको कुछ भी बटर छुआ तक नहीं है बटर को, मेरे हाथ को बटर ने छुआ है, बट यहाँ यहाँ पे देखिए, इस आइस को कुछ तो हुआ है क्या? कुछ तो जादू है ना। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे मैंने आइस को पूरा पिघला दिया है और यहाँ पे देख सकते हो आपकी कितना ये गाढ़ा हो चुका है हमारा। अब हम क्या करेंगे, देखिए एक प्लेट में इस तरीके से पॉलीथीन लेंगे और यहाँ पे इस इस, इस तरीके से हमें इसको क्या करेंगे, सेट करेंगे। देखा आपने, इसी तरीके से इसको सेट करने के बाद यहाँ पे जो हमने बटर बनाया है उसको इसमें ट्रांसफर करेंगे। देखिए यहाँ पे देखिए, ये ट्रांसफर होने के बाद हम इसको इस तरीके से फैलाएंगे ताकि इसका जो शेप है वो बहुत अच्छा बन जाए। मतलब ये फ्रीज होने के बाद हम इसमें देखिए इस तरीके से हम इसको बहुत अच्छी तरीके से फैलाएंगे और इसमें आइस क्रिस्टल ना आए। हमें क्या चाहिए, देखिए इसमें आइस क्रिस्टल बहुत बिल्कुल नहीं चाहिए। तो देखिए कंसिस्टेंसी, तो हम इसको ऊपर से जो इस तरीके से ढक लेंगे ताकि जो हमारा बटर है उसके ऊपर आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी ना रहे, है ना। और इस यहाँ पे ये जो प्लेट है उसको रखेंगे हम डायरेक्टली फ्रीजर में। तो फ्रेंड्स देखिए, इसको हम रखेंगे फ्रीजर में और फ्रीजर को कर देंगे बंद और रखेंगे इसको पाँच दस मिनट के लिए अंदर ही। और इसको हमें जब तक ये फ्रीज होता है तब तक के लिए, मतलब जब तक ये गाढ़ा, बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है तब तक के लिए फ्रीज में रखना है। उसके बाद मिलते हैं। तो चलिए खोलते हैं फ्रिज को और खोलते हैं इसको। और यहाँ पे देखिए जो बटर है वो हमारा सेट हो गया है, तो जल्दी से इसको निकाल लेते हैं। देखिए इसी तरीके से हम इस बटर जो है इसको निकाल लेंगे इस पॉलीथीन से। तो यहाँ पे देखिए अब इसको हम काटते हैं, देखते हैं कि आखिर में ये कैसा बना है। तो सबसे पहले हम इसकी जो कोने हैं उसको काट लेंगे, क्योंकि हमारा जो बटर है ना उसको अच्छा शेप आने के लिए। ओके, कितनी स्मूथली ये कट हो रहा है। उसके बाद देखिए इसको हम इसी तरीके से करेंगे और ये बन गया हमारा testy testy सा बटर। तो हम पॉलीथीन लेंगे और उसमें उस बटर जो है उसको रखेंगे और करेंगे उसको अच्छी तरीके से फोल्ड, क्योंकि मार्केट जैसा टेक्सचर, मार्केट जैसा लुक होना चाहिए। Homemade बटर है। तो देखिए यहाँ पे ये हो गया हमारा बटर। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तब तक के लिए बाय बाय।